इस वीडियो में हम देखेंगे कि Miracle Software में आइटम्स की एंट्री कैसे करनी है। आइटम्स मींस प्रोडक्ट्स। कौन कौन से प्रोडक्ट्स में हम डील करते हैं, उन आइटम्स का हम मास्टर कैसे बनाएँगे। मास्टर बनाने के लिए मास्टर मेन्यू में आइटम्स पर क्लिक करेंगे या राइट साइड मेन्यू में आइटम्स की ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे। आइटम्स क्लिक करने पर आपके सामने एक स्क्रीन आती है जिसमें लिस्ट ऑफ आइटम्स शो करते हैं। इनमें वो सभी आइटम्स हैं जो ऑलरेडी क्रिएट की हुई हैं पहले से। तो नई आइटम क्रिएट करने के लिए हम न्यू पे क्लिक करेंगे। ये आइटम एंट्री स्क्रीन आ गई आपके सामने। अब हम यहाँ पे आइटम का नेम डालेंगे। यहाँ हम डाल देते हैं इंस्टामेट 500 SR। ये दवाई का पॉपुलर नेम है जो हमने एंटर कर दिया। पैकिंग, हर दवाई की पैकिंग होती है। कोई दवाई स्ट्रिप में आती है, कोई बॉटल्स में आती है या ड्रॉपर्स में आती है। तो इस मेडिसिन का पैकिंग है, मतलब एक स्ट्रिप में दस टैबलेट्स हैं, तो हम इसको इस तरह से एंटर करेंगे। Okay, next comes print name. Print name में आइटम नेम और पैकिंग दोनों साथ में ही आएँगी। ये बिल में शो करेगा, जब आप बिल को प्रिंट करेंगे तो ये नेम वहाँ पे शो करेगा। उसके बाद है आइटम कोड। आइटम कोड एक शॉर्ट नेम होता है आइटम का, आइटम नेम का शॉर्ट नेम। मान लो आप चाहते हैं कि आपको इतना बड़ा नाम नहीं लिखना सर्च करते हुए या कभी भी, तो आप चाहते हैं शॉर्ट नेम देना चाहते हैं। यहाँ पे हम शॉर्ट नेम दे देते हैं I N S five hundred के नाम से, तो आप इस नाम से सर्च कर सकते हैं कभी भी। उसके बाद है कंपनी। एक आइटम की मैन्युफैक्चरिंग और मार्केटिंग कंपनी होती है। हर आइटम की दो अलग अलग कंपनीज होती है, मार्केटिंग और मैन्युफैक्चरिंग। ये हमारे सामने कुछ लिस्ट हैं कंपनीज़ की। इसमें से देखते हैं अगर मार्केटिंग कंपनी है इसकी, इसकी कंपनी है गायनर बायोटेक, यहाँ से हम चूज़ कर लेंगे। और अगर यहाँ पे कंपनी नहीं है कोई तो हम F3 press करके भी नई कंपनी बना सकते हैं। अभी हम यहाँ पे ये क्लोज़ कर देंगे यहाँ से। आगे आता है टैक्स स्लैब। हर आइटम पर हर स्टेट में टैक्स लगता है, साढ़े बारह परसेंट, चौदह परसेंट, चार परसेंट, पाँच, ठीक है। तो इनमें से अगर आपके स्टेट के अकॉर्डिंगली वैट परसेंट है तो इसमें से चूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप F3 press करके नया टैक्स स्लैब क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि हम क्रिएट करते हैं वैट टेन परसेंट।
टैक्सेशन टाइप टैक्सेबल है, टैक्स फ्री है, टैक्स पेड, यहाँ पे हम टैक्सेबल सेलेक्ट करेंगे। देन आता है कमोडिटी कोड। हर आइटम का एक कोड स्पेसिफाई होता है जो गवर्नमेंट की तरफ से होता है। जो भी दस परसेंट वाली आइटम्स हैं उस पर गवर्नमेंट ने कमोडिटी कोड जो भी स्पेसिफाई किया है वो यहाँ पे हम मेंशन कर देंगे। यहाँ पे टैक्स परसेंट स्पेसिफाई करेंगे। आगे आता है सरचार्ज। सरचार्ज एक एडिशनल टैक्स है जो वैट अमाउंट पे या टैक्सेबल अमाउंट पे लगता है। जैसे ऊपर दस परसेंट टैक्स परसेंट है, दस परसेंट वैट है, दस परसेंट वैट के ऊपर कितना सरचार्ज लगाना है? सपोज पाँच परसेंट हमने सरचार्ज लगाना है। किस पे लगाना है? अगर तो आप पंजाब में हैं तो वैट अमाउंट पे लगाएंगे, अगर गुजरात, यूपी या किसी और स्टेट में है तो टैक्सेबल अमाउंट पे सरचार्ज लगेगा। तो अभी हम वैट अमाउंट सेलेक्ट कर लेते हैं। नीचे यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं, जैसे calculate tax on MRP in sale. अगर आपने सेल करते हुए एमआरपी पे टैक्स लगाना है, टैक्स कैलकुलेट करना है, तो ये सेलेक्ट करेंगे। अगर परचेज करते समय एमआरपी पे टैक्स कैलकुलेट करना है तो ये सेलेक्ट करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि फ्री गुड्स पर भी टैक्स लगाएं तो ये सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, फ़िलहाल हम इसको अभी के लिए रहने देते हैं। ठीक है, सेव करते हैं इसको। दस परसेंट हम यहाँ पे दस परसेंट सेलेक्ट कर लेंगे। आगे है टैब्स पर स्ट्रिप। एक स्ट्रिप में कितनी टैबलेट्स हैं? दस। अब आप देखेंगे कि ऊपर भी हमने टेन टैबलेट्स लिखा था पैकिंग के टाइम पर और नीचे भी दस, तो दोनों में फ़र्क क्या है? पैकिंग में जो हमने लिखा है ये प्रिंटिंग पर्पस के लिए है। बिल जब प्रिंट करेंगे तो पैकिंग कॉलम में ये शो करेगा। और ये वाला जो दस है ये कैलकुलेशन पर्पस के लिए है। जैसे आपके पास कोई रिटेलर आता है, जनरल रिटेलर कस्टमर, उसको कुछ मेडिसिन चाहिए, वो कहता है कि उसको पांच पैकिंग चाहिए और चार गोली लूज़ चाहिए। तो सपोज़ एक स्ट्रिप तीस रुपए की है तो पांच स्ट्रिप कितने की हो गई? डेढ़ सौ रुपये की। और उसको चार गोली लूज़ चाहिए, एक गोली दो रुपये की है, तीन रुपए की है, तो चार गोली कितने की हो गई? बारह रुपए की। तो टोटल अमाउंट हो गया वन सिक्सटी टू, एक सौ बासठ रुपये। ठीक है, तो ये अमाउंट कैलकुलेशन पर्पस के लिए है।
आगे हम यहाँ पे डालेंगे मैन्युफैक्चरिंग कंपनी इस आइटम की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी कौन सी है? Neptune life science private limited वो हम यहाँ पे स्पेसिफाई कर देंगे। उसके बाद है सॉल्ट ये ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हैं और नहीं भी बट इसका एक बेनिफिट है अगर आप सॉल्ट यहाँ पे स्पेसिफाई करेंगे। सपोज़ uh, आपके पास कोई कस्टमर आता है, उसको ये मेडिसिन चाहिए लेकिन आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप उसी सॉल्ट की दूसरी मेडिसिन उसको दे सकते हैं। तो आप सर्च कर सकते हैं सॉल्ट नेम के अकॉर्डिंगली तो उस सॉल्ट से जो जो मेडिसिन होंगी आप उनमें से कस्टमर को दे सकते हैं। या कभी कभी कस्टमर कहता है कि मुझे ये वाली नहीं चाहिए मेडिसिन, ये महँगी है, थोड़ी सस्ती वाली दे दो, तो उसी सॉल्ट की आप थोड़ी कम अमाउंट वाली उसको मेडिसिन दे देंगे, ठीक है। तो इसका हम यहाँ पे सॉल्ट मेंशन कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर हमने कुछ क्रिटिकल लेवल्स दिए हुए हैं। क्रिटिकल लेवल मेंटेन करने का ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, minimum level, maximum level and reorder level. Medicine line में बहुत से प्रोडक्ट्स और आइटम्स होते हैं, अलग अलग कंपनी से आइटम्स आती हैं, तो उस केस में ऑर्डर मैनेजमेंट काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। कोई मेडिसिन स्टॉक में कम हो रही है, उसको ट्रैक कर पाना या किस मेडिसिन का ऑर्डर देने वाला है, मैनुअली ये प्रोसेस बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है। तो हमने ये तीन लेवल्स दिए हैं, minimum level, maximum level level and reorder level. Minimum level का मतलब है रिजर्व कोटा। हम चाहते हैं कि हमारी शॉप में कम से कम पंद्रह स्ट्रिप्स तो होनी ही चाहिए हर समय, ताकि कभी भी इमरजेंसी में ज़रूरत पड़ जाए, डॉक्टर ने बोला कि मुझे तो ये मेडिसिन चाहिए, तो हमारे पास कुछ medicines होनी चाहिए। तो मिनिमम हम इसका एक लेवल मेंटेन करके रखेंगे। इसमें आप मैक्सिमम लेवल पंद्रह हम यहाँ पे डिफ़ाइन कर देंगे। इसमें आप मैक्सिमम लेवल भी डिफ़ाइन कर सकते हैं। सपोज़ आप चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे पास सौ पीस होने चाहिए, ऐसा ना हो कि मेडिसिन पड़ी पड़ी एक्सपायर हो रही हो और हमें पता भी नहीं कौन सी मेडिसिन हमारे पास ज़्यादा पड़ी है, ताकि हम डॉक्टर को बोल सकें कि इस मेडिसिन को ज़्यादा प्रिस्क्राइब करें। तो मैक्सिमम लेवल भी आप इसको, आप इसमें मेंटेन कर सकते हैं। आगे आता है रीऑर्डर लेवल। इसमें हम वो लेवल डिफाइन करेंगे ताकि Software आपको सजेस्ट करे कि इस मेडिसिन का ऑर्डर देने वाला है। जैसे आपने डिफ़ाइन किया पंद्रह मिनिमम लेवल में और आपकी एवरेज की एक दिन की सेल है पाँच पीस, और अगर आप ऑर्डर देते हैं तो ऑर्डर आपको रिसीव होने में चार दिन लगेंगे। आपको ऑर्डर रिसीव होने में चार दिन लगेंगे। तो अगर एक दिन में पाँच पीस लगते हैं तो चार दिन में बीस पीस लगेंगे। और पंद्रह आपने मिनिमम लेवल स्पेसिफाई किया है कि पंद्रह तो होनी ही चाहिए हर समय। तो टोटल अमाउंट तो टोटल वैल्यू कितनी होगी? पैंतीस तो आप री ऑर्डर लेवल पैंतीस स्पेसिफाई कर देंगे। बीस पीस तो उस, उन चार दिनों के जितने दिनों में वो ऑर्डर आएगा और पंद्रह मिनिमम लेवल का। तो इससे क्या होगा? Software आपको सजेस्ट करता रहेगा कि अब ऑर्डर करने वाला है। जब पैंतीस पीस रह जाएँगे तो Software आपको प्रॉम्प्ट करेगा। उसके बाद आता है Schedule H शेड्यूल ये कुछ कैटेगरीज हैं। क्या होता है कि कुछ मेडिसिन्स पर्टिकुलर कैटेगरी को बिलोंग करती हैं, जैसे schedule H schedule H one narcotics ये वो medicines होती हैं जो बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के सेल नहीं कर सकते हैं। ठीक है, डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया तभी सेल कर सकते हैं। तो ये मेडिसिन के ऊपर ही लिखा होता है कि ये Schedule H को बिलोंग करता है या Schedule H वन को या narcotics आइटम को। तो फ़िलहाल ये आइटम किसी भी कैटेगरी को नहीं बिलोंग कर रही तो हम इसको ब्लैंक छोड़ देंगे। आगे देखते हैं हम बैच। अब हर आइटम के अलग अलग बैच होते हैं, अलग अलग बैचेस में आती है medicines. यहाँ पे हम इसका बैच लिख देंगे T N six five nine one. ये बैच नंबर हो गया। मैन्युफैक्चरिंग डेट इसकी है, ये मैन्युफैक्चरिंग डेट, expiry date है इसकी। ठीक है, इस तरह से expiry डेट आ गई। रैक नंबर, रैक नंबर होता है जैसे कबर्ड्स होते हैं मेडिसिन की शॉप में, कबर्ड्स में पड़ी होती है मेडिसिन, तो आप उनको नंबर दे देते हैं। ये रैक I one में पड़ी है, ठीक है, रैक नंबर यहाँ स्पेसिफाई कर देंगे। Then P T S, P T S होता है प्राइस टू स्टॉकिस्ट। इसकी बिगिनिंग कॉस्ट कितनी है, मतलब कितने की ये कंपनी से निकली, सपोज बीस रुपए की। प्राइस टू रिटेलर, रिटेलर को कितने की पड़ी, तीस रुपए की। एम आर पी वो होता है प्रिंट रेट, प्रिंट रेट इसका इतना है। कॉस्ट, कॉस्ट है जो आपको कॉस्ट पड़ी, जैसे एक्सपेंसेस ऐड करने पर आपको कितने की पड़ी, बीस रुपए की थी, पाँच रुपये एक्सपेंसेस लग गए तो पच्चीस रुपए की होगी कॉस्ट जो आपको कॉस्ट पड़ी। उसके बाद आता है बार कोड। मेडिसिन के ऊपर बार कोड लगा होता है, आप उस बार कोड स्कैनर के थ्रू भी स्कैन कर सकते हैं या खुद भी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं बार कोड।
ठीक है, ये बारकोड हेल्प करता है हमें आइटम को सर्च करने में। हम आइटम को सर्च करने के लिए आइटम नेम, आइटम कोड या बारकोड यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद है ओपनिंग पैक्स। जब आप ये Software इम्प्लीमेंट करना स्टार्ट करेंगे उस टाइम आपके पास कितने पैक्स पड़े हैं इस दवाई के। सपोज़ चालीस पैक्स पड़े हैं और चार पाँच गोली लूज़ पड़ी है, तो टोटल वैल्यू इस मेडिसिन की कितनी होगी वो यहाँ पे आ जाएगा। इस तरह से आप एक बैच बना लेंगे। अब हम दूसरा बैच क्रिएट करते हैं इसका। ये इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट आ गई, expiry date, rack number, PTS इसका है इक्कीस रुपये, PTR thirty one, MRP forty one and cost है इसकी ट्वेंटी सेवन। इसका बारकोड टाइप कर देंगे। ओपनिंग पैक्स इसके हैं ट्वेंटी, लूज़ हैं दो, ये इसकी टोटल वैल्यू आ गई। जब आप एंटर प्रेस करेंगे, यहाँ पे नीचे आप शो देखिए टोटल ओपनिंग बैलेंस, मतलब टोटल आपके पास आइटम्स कितनी है, सिक्सटी पैक, सिक्सटी पूरी पैकेट में है और सेवन लूज़ है, और इसकी टोटल वैल्यू है fifteen hundred fifty seven rupees ninety पैसा। आ, ये देखें इसमें हमने कुछ फुल फॉर्म्स दी हुई हैं, जैसे ये पीटीएस था, पीटीएस, पीटीआर, ये कुछ फुल फॉर्म्स दी हुई हैं इनकी यहाँ पे। ठीक है, तो इस तरह से आइटम की एंट्री हो जाएगी। अब हम इसको सेव करते हैं। लीजिए इस आइटम की एंट्री सेव हो गई डेटाबेस में। अब हमने लिस्ट में देखना है कि लिस्ट में आ गई है। ये देखिए ये सभी आइटम्स हैं जो हमने क्रिएट की हुई हैं। ये आइटम हमने अभी क्रिएट की थी। इस लिस्ट में आप आइटम्स को इंपोर्ट भी कर सकते हैं, इस बटन से इंपोर्ट कर सकते हैं। इसके बारे में हम अगली वीडियो में बात करेंगे। आज के लिए इतना ही काफ़ी। धन्यवाद।